प्रभाकर लक्ष्मण देशपांडे एक पीढ़ी के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानियों में से एक है, जिन्होंने भारत की आज़ादी की लड़ाई में सशस्त्र संघर्ष का एक शक्तिशाली विकल्प बनाया है। उन्होंने 4 दिसंबर को अपने जीवन के 100 वर्ष पूर्ण किए, जिसकी बधाई देने के लिए जिलाधिकारी रविंद्र ठाकरे ने शनिवार को अपने आवास पर स्वतंत्रता सेनानी प्रभाकर देशपांडे से भेंट की। जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे खुद धंतोली क्षेत्र में अपने निवास पर मौजूद और उन्हें शॉल और नारियल देकर सम्मानित किया। इस अवसर पर सेवानिवृत्त चिरंजीव उच्च न्यायालय के न्यायाधीश अजित देशपांडे, बैंक ऑफ महाराष्ट्र के मंडल प्रबंधक मनोज कारे, विकास रानाडे और देशपांडे, तहसीलदार नीलेश काले और परिवार के अन्य सदस्य उपस्थित थे। इस अवसर पर बोलते हुए जिला कलेक्टर रविंद्र ठाकरे ने कहा कि हमें आज़ादी की अवधि के दौरान एक पीढ़ी के सर्वोच्च बलिदान के कारण आज की आज़ादी मिली है। उन्होंने कहा कि प्रत्येक भारतीय को इसके बारे में पता होना चाहिए। उन्होंने कहा कि वह जिला प्रशासन की ओर से प्रभाकर देशपांडे को सम्मानित कर रहे हैं, जो पुरानी पीढ़ी के काम को सलाम करते थे। बहुत ही प्रतिकूल स्थिति में स्वतंत्रता से पहले की पीढ़ी ने इन दिनों को लाने के लिए संघर्ष किया है। हम प्रभाकर देशपांडे जैसे वरिष्ठों का सम्मान करते हैं। इसके बाद उन्होंने देशपांडे परिवार के साथ बातचीत की। देशपांडे ने अपने जीवन काल में प्राप्त विभिन्न पुरस्कारों का निरीक्षण किया। क्रांतिकारी राजा और उपराष्ट्रपति प्रभाकर लक्ष्मण देशपांडे ने 1942 में सशस्त्र क्रांति का कारण बने। उन्हें बम बनाने का प्रशिक्षण दिया गया था। घटना को नागपुर के इतिहास में तेलंगखेड़ी बम मामले के रूप में रेखांकित किया गया है। उन्हें दो साल जेल की सजा सुनाई गई थी। वह वर्तमान में धंतोली इलाके में रहते थे। क्या खास बात है कि उनका जन्म भी इसी घर में हुआ था। उनमें से एक उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश है, दूसरे चिरंजीव अनिल पूर्व रणजी ट्रॉफी खिलाड़ी है, तीसरा बेटा संजय एक व्यापारी है। स्वतंत्रता संग्राम में सक्रिय भागीदारी के लिए उन्हें भारत सरकार द्वारा सम्मानित किया गया है। उनकी पत्नी सुधा अभी भी उतनी ही सक्रिय है और वह पचानवे साल की है।